एक्जाम की चैनल में आपका स्वागत है देखे एसे सी MTS का एक्जाम हो चुका है उससे संबंदित कुछ कोस्चन जो पूछे गए थे उन्हें लेकर हमाजी रहें साथ ही ऐसे कुछ कोस्चन जो आने वाले समय पूछे जा सकते हैं उन्हें भी डिसकस करेंगे तो देखे पह अबूलफजल ने एक और भूक लिखी थी जो फेमस है आईने अकबर ही ठीक है एक कोस्चन यह है अबूलफजल जो आकबर के नवरतनों में सामिल थे अकबर के दरबार में जो नवरतन थे उनमें यह शामिल थे नेक्स्ट कोस्चन सीस महल का निर्मान किस के दौरा कराया तो देखे सीस महल का निर्मान जो है साहा जहां के दौरा किराया गया था 1637 में अच्छा इसको हमाम कहा जाता है जो इनकी भासा में हमाम कहा जाता है और इसको तुर्की हमाम के रूप में डिजाइन कराया हो गया था एक फैक्ट अलग यह है कि जो शीष महले एक सीष महल पटियाला में भी है एक पटियाला जो सहर है हमारा वहां भी फी एक सीष महल है हाला कि उसको कहा जाता है दा पहले सोफ मिरर के नाम से जाना जाता है और इसको 1846 में महराजा नरिंदर सिंग ने बन वाया था ठीक है एक कोस्चन यह आयाता देखे चठ पूजा में किस एज़ेटीज मिल जाएगी उसके लिए आपको चैनल पर जाना पड़ेगा जो टेलीग्राम चैनल है हमारा उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है आप महां से उस चैनल पर चले जाओ वहां सारी पीडिफ एक साथ आपको मिल जाएगी ठीक है और जो भ स्थापना श्रीव नारायन अगनी होतरी ने की ती देव समाज की स्थापना श्रीव नारायन अगनी होतरी ने की ती अच्छा यह जो स्थापना की ती 1887 में उससे पहले ब्रहम समाज से जुड़े थे ठीक है 1887 में इनों ने ब्रहम समाज को छोड़ा और उसके बाद अगला कोश्चन पंत्ती निरत्त्य का सम्बंद की तो देख्यें पंत्त जो निरत्त्त तो 36 में हैं और 36 में एक वो ड़ो होता है गृ знак uniform म्फ्रीघें जिसे सत्तनामी समुदाई कहा हैं वैसे तो और उससे संबंदित जो आर्टिकल है वो मैंने स्क्रीन पर दियो हैं आप इने भी पढ़ सकते हैं नेक्स्ट अगला कोस्चन जलोड मिट्टी का रंग कैसा होता है अगला कोस्चन है जलोड मिट्टी का रंग कैसा होता है तो देखे रंग तो हलका दूसर होता है बाकी जो जलोड मिट्टी है यह भारत में सबसे अधिक छेतरफल पर पाई जाती है यानि कि भारत के 43% चेतर पुखले पाई जाती है तो याएई कि बहुत यूजफूल है इसे गांसे पहले ज्लोड मिट्टा इसको दोमट मिट्टी के चाहरा जाता है इसके लामाद जयाएस स्थान बहारत कि इस Agora काली मिट्टा महराष्ट और नाम से जाना जाता है काली मिट्टी कुई अच्छा एक यह होती है लाल और पीली मिट्टी देखो मिट्टी में आइरेन ओक्साइड ज्यादा होता है जिसके वज़जे से इसका रंग लाल दिखाई देता है और जब वर्षा की मात्रा अधिक हो जाती है तो यही लाल वरतमान अद्यक्ष को न जो इसरह है उसके अद्यक्ष जो है वरतमान में देखें डॉक्टर-S लुलीते हैं इनों स्वुमनांत अजा अकि सवुममे के नादी की ज़ुवान की जगा ली नहीं हैं। गये सवुमणात इन में पहले सिव हैं। इसका जो उद्गम इस्थल है वो ज्रकंड राज्य में एक पदमा गाउँ वहां से उद्पन होती है नेक्स्ट्टफन गोतम बुध किस गण से थे तो गोतम बुध जो थे साक्य कुल से थे के कुल मतलब सक्टे से थे अच्छा इनकी जो पिता का गंट ओंड तो शाक्य गंटा लेकिन माता का गंटा वो ता कोलिया को लेजर वंस यानि के को अünde如此 कि डिनसे दी नेक्षट भूरी सेवाल को किस नाम question साक्षी मलिक का संबंद किसकेच से है देखे जो विस्वनात आंज है इनका संबंद सत्राइज से और इसके लावा जो question अब second और third shift में होंगे उनका भी क्या कहते हैं analysis आपको साम को मिल जाएगा ठीक है दोस्तों जाहिन